नमस्कार दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे परसफ पॉलिज वसेस FC गोवा मैस से जूरे सारी डिटेल्स के बारे में मैच इस टूरी के बारे में और साथ ही हम बात करेंगे दोस्तो आगे बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकोन का भी प्रेस कर दीजिए लेकिन दोस्तो उस टाइम में कुछ भी कनफरम नहीं था के विद्या सागर संग कौन से क्लब में साइन करेंगे तो दोस्तो फाइनली उन्होंने ंडिसा FC के लिए साइन कर दिया है और उडिसा FC के लिए हम सभी को ISL सीजन 8 में विद्या सागर सिंग खेलते हुए दिखेंगे तो दोस्तो ट्राव FC के लिए आई लिग में विद्या सागर सिंग ने जैसा परफॉर्मेंस किया तो बाकी ISL के टीमों ने दोस्तो इनको अपने टीम में साइन करने के लिए मजबूर हो गया क्योंकि दोस्तो इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा शांदार था और इनके परफॉर्मेंस के दम पर दोस्तो अभी ये ISL खेलने वाले हैं तो आशक करता हूँ कि उडिसा FC में विद्या सागर सिंग अच्छा खेल दिखाएंगे इनको प्रॉपर गेम टाइम मिलेगा और दोस्तो अच्छा खेलेंगे दोस्तो विद्या सागर सिंग तो चलिए दोस्तो अब हम बात करते हैं परसा पॉलिस FC और FC Goa मैच से जुरे सारी डिटेल्स के बारे में तो दोस्तो फस्त आप में FC Goa दोस्तो एक गोल करने में काम्याब हो जाती है परसा पॉलिस FC जेसे बरी टीम को तो दोस्तो चौदवे मिनिट में FC Goa को एक फ्रीकिक मिलता है और लॉंग फ्रीकिक से दोस्तो ब्रेंडन फरनांडेस सीधे एडू बेडिया की तरफ क्रोस करते हैं और एडू बेडिया हेडर लगा कर दोस्तो गोल कर देते हैं और मैच का स्कोर हो जाता है चौदवे मिनिट पे दोस्तो FC Goa वन और परसा पॉलिस FC शुन्या तो दोस्तो हम सभी को ये लग रहा था कि FC Goa इस मैच से जरूर अच्छा परदर्शन करेगी और एक अंग तो जरूर लेके आएगी और एक शुन्या का जब बढ़त मिला FC Goa को तो हमें लगा कि FC Goa जरूर तीन पॉइंट लेने में भी काम्याब हो सकती है क्योंकि दोस्तो FC Goa के डिफेंस हमने पिछले दो मैचों में देखा था कैसे अलवादा और अलरयान को रोग दिया था लेकिन दोस्तो अलवादा और अलरयान से भी ज़्यादा स्ट्रॉंग टीम थी परसा पॉलिस ऐसा हम सभी को पता था और वैसा ही रिजल्ट देखने को मिला दो एक से दोस्तो FC Goa हार गई परसा पॉलिस FC के विरुद कर देते हैं परसा पॉलिस और उसके बाद परसा पॉलिस का दूसरा गोल आता है कॉर्णर के जरिये तो फर्स टाप में दोस्तो दो एक का बढ़त मिल गया तो परसा पॉलिस को लेकिन FC Goa के पास भी एक शुनिय का बढ़त था लेकिन वो बढ़त को बढ़करार नहीं रख पाए और आदिल खान के बारे में मैं बोलना चाता हूँ क्योंकि दोस्तो आदिल खान का परफॉर्मेंस बिल्कुल ही हाला कि उन्होंने 15 से 20 मिनिटी खेला लेकिन दोस्तो बिल्कुल भी वो मैच में नहीं लग रहे थे उनका कॉन्फिडेंस काफी जादा लो लग रहा था और इसी लिए दोस्तो अमर जिस सिंग को युवान फिरांडो 25 या 20 मिनिट में ही दोस्तो आदिल खान से चेंज कर देते हैं और उसके बाद दोस्तो एफसी गोवा अच्छा खेलती है डिफेंस में भी दोस्तो और एटैक भी बीज़वीज में बना रहे थी फस्त आफ में लेकिन दोस्तो second half के अगर बात किया जाए तो second half में एफसी गोवा उतना ज़ादा अटैक नही बना रहे थी पुरी तरह से डिफेंस कर रहे थी दोस्तो पास ज़ादा था दोस्तो परसा पालिस का सब कुछ ज़ादा था शॉट अन टारगेट भी लेकिन दोस्तो एफसी गुआ ने भी दो शॉट अन टारगेट रखा था और धीरत सिंग के बारे में हम बात करते हैं तो भाई धीरत सिंग ने एफसी गुआ को बड़े मार्जिन से हारने से बचा लिया क्योंकि दोस्तो धीरत सिंग ने एक गुल त देखने को मिला धीरा सिंग ने तो शांदार सेफ किया और FC गोआ को पूरे मैच में बना के रखा लेकिन वो 14 मिनिट का इकोलाइजर के बारे में हम कैसे ना बात करें क्योंकि दोस्तो हमारे इंडियन फुटबॉल का वो एतिहासिक मुमेंट था जिस टाइम में एडू बेडिया ने हेडर के दोवारा गोल दागा क्योंकि दोस्तो इससे पहले हमारे इंडिया से किसी भी कलब ने AFC Champions League के ग्रूप स्टेज में कौलिफाई नहीं किया और गोल तो दागने का दूर ही का ही बात है लेकिन दोस्तो FC गोआ को ग्रूप स्टेज खिलने का मौका मिला और FC गोआ ने अपना पहला AFC Champions League का गोल दागा और हमारे इंडिया से ऐसी पहली कलब बन गई है ऐसी पहली टीम बन गई है जीनो ने दोस्तो FC Champions League के ग्रूप स्टेज में गोल दागा हो और वो भी दोस्तो परसा पॉलिज जैसी स्ट्रॉंग टीम के अगेंस में तो चली दोस्तो फिलाल ये वीडियो में इतना ही और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करो शेर करो अपने दोस्तों के साथ और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करो तो चली दोस्तों अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में